नमस्ते बच्चों, गुड मॉर्निंग। और आज हम लोग क्लास नाइन्थ सोशल साइंस में अपने अगले टॉपिक की बात करेंगे। और इसके पहले हम लोगों ने अलग अलग टॉपिक देखे थे, इकोनॉमिक्स के चैप्टर से भी, सिविक्स के चैप्टर से भी। और आज हम लोग नागरिक शास्त्र में अपना जो नया लेसन है, लोकतांत्रिक अधिकार। लोकतांत्रिक अधिकार, ये लेसन है हमारा। और इसमें आज इंपॉर्टेंट प्रश्न की चर्चा करेंगे। और लोकतांत्रिक अधिकार इस लेसन पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उस पे आज एक चीज है जिसमें है भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में मूल अधिकार, मूल अधिकार। तो भारतीय संविधान में जो मूल अधिकार दिए गए हैं, आज इनकी बात करेंगे कि जनता को, लोगों को जो मूल अधिकार प्रदान किए गए हैं भारतीय संविधान में, आज इस टॉपिक पे हम लोग जानकारी लेंगे। हमको ये पता है कि अपना जो देश है इसमें जो संविधान लागू किया गया वो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। और उस समय संविधान में मूल अधिकार कितने थे? सात थे, सात मूल अधिकार थे। लेकिन फिर क्या हुआ कि आगे जब उसका रिव्यू कराया गया तो दिसंबर 1978 में, 78 में संसद ने एक संविधान संशोधन किया। कौन सा संशोधन? चवालीसवां, चवालीसवां संविधान संशोधन किया और मूल अधिकारों की सूची में से जो संपत्ति का अधिकार है उसको हटा दिया गया। और इस तरह अब टोटल कितने अधिकार हो गए? छह हो गए। तो अब हमारे पास जो मूल अधिकारों की संख्या होती है वो छह होती है। तो एक एक करके अब इनकी हम लोग जानकारी लेंगे। तो ये छह हमारे पास क्या हैं? मूल अधिकार हैं। अब इन छह मूल अधिकार में क्या नंबर है और कैसे इसको देखते हैं हम लोग। तो मूल अधिकारियों की सूची में एक और संशोधन किया गया मई 2002 में। मई 2002 में संसद ने तिरानवेवां संशोधन किया और इस संशोधन में शिक्षा के अधिकार को इन अधिकारों की सूची में शामिल कर दिया गया। किसका? शिक्षा का अधिकार। और फिर जो है छह मूल अधिकार निम्न रूप से सामने आते हैं। अब कौन-कौन से अधिकार हैं? तो इसमें सबसे पहले तो हम लोग देखते हैं कि जो पहला अधिकार सामने आ रहा है वो है कानून के समक्ष समानता। ठीक है, यह हम एक नज़र में तेजी से पहले देख रहे हैं सभी जितने भी मूल अधिकार हैं उसमें पहला है समानता का अधिकार। ठीक है, इसके बाद जो दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार। दूसरा के बाद तीसरा क्या है आपका? शोषण के विरुद्ध, शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसके बाद और भी यदि नंबर में हम लोग देखते हैं तो इसके बाद एक और अधिकार यहाँ सामने हम लोगों को मिल रहा है और वो है धर्म की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। इसके बाद अगला अधिकार है संस्कृति और शिक्षा संबंधी, संस्कृति और शिक्षा, शिक्षा संबंधी अधिकार। और एक अधिकार है संवैधानिक उपचारों का, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इस तरह हमारे पास छह अधिकार हैं, मूल अधिकार। तो अब इन्हीं छह अधिकारों में सबसे पहले हम लोगों को ये जानना पड़ेगा कि जो पहला मूल अधिकार है उस मूल अधिकार में आ रहा है समानता का अधिकार, समानता का अधिकार। अब ये जो समानता का अधिकार है इसमें सबसे पहले तो हमको ये चीज ध्यान रखना है कि क्या किस किस चीजों में, किन किन क्षेत्रों में हमको समानताएं दी गई हैं। नंबर एक, कानून के समक्ष समानता, चाहे वो ऊंच नीच हो या गरीब हो, अमीर हो, किसी भी रंग का, किसी भी जाति का, धर्म का, कानून में कोई भेदभाव उसमें नहीं किया जाएगा। दूसरा क्या है इसी में? भेदभाव की मनाही है, किसी भी तरीके का भेदभाव उससे नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद पंद्रह में ये व्यवस्था दी गई है कि राज्य द्वारा धर्म में जाति, लिंग, जन्म स्थान इसके आधार पर नागरिकों के प्रति कोई भी पक्षपात नहीं किया जाएगा। और किस चीज में समानता है? सरकारी नौकरियों में अवसर की समानता है। अनुच्छेद 16 में कहा गया है कि सभी नागरिकों को सरकारी सेवाओं या पदों पर नियुक्त करने के लिए समान अवसर प्राप्त होंगे। इसके अलावा ये भी बताया गया है कि किंतु सरकारी नौकरियों में संबंध में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा पिछड़ी जातियों को आरक्षण की सुविधाएँ भी प्रदान की गई हैं।
और किस चीज में समानता? अस्पृश्यता का अंत। इसमें संविधान का जो सत्रहवां संशोधन है, सत्रहवां अनुच्छेद है, सत्रहवां अनुच्छेद है, उसमें अस्पृश्यता का अंत किया गया है। ठीक है, छुआछूत। और क्या है? उपाधियों की समाप्ति कर दी गई है। इसमें क्या है कि सेना और शिक्षा संबंधी जो भी उपाधियां हैं उसके अतिरिक्त राज्य में कोई अन्य उपाधि प्रदान नहीं की जाएगी। राष्ट्र सेवा के उपलक्ष्य में उपलब्धियां जो होंगी वे उपाधियां राज्य द्वारा ही दी जाएंगी। तो इस तरह ये जो समानता का अधिकार है इसमें कई चीजें शामिल हो गई, पांच चीजें शामिल हो गई, पांच जगह समानता हो गई। कौन कौन सी? कानून के समक्ष समानता, भेदभाव की मनाही, सरकारी नौकरियों में अवसर की समानता, अस्पृश्यता का अंत, उपाधियों की समाप्ति, ये सभी क्या है? समानता के अधिकार में। तो आज हम लोगों ने छह मूल अधिकार में पहले अधिकार का डिटेल देखा, समानता का अधिकार। इसके बाद हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक में और भी अधिकारों के बारे में जानेंगे और धीरे-धीरे अपने छह मूल अधिकारों का डिटेल जान लेंगे। तो इनका डिटेल बना दीजिएगा और अपने आंसर लिख करके हमसे चेक करा लीजिएगा। फिर हम लोग मिलते हैं अपने अगले टॉपिक पे।